Parts of speech, parts of speech Hindi में इसे कहते हैं शब्द भेद, शब्दों का भेद। हिंदी में आपके लिए समझना, इस शब्द का अर्थ समझना ज़्यादा सरल होगा, क्योंकि बहुत सरल तरीके से इसका अनुवाद है। PARTS OF SPEECH यानी शब्द भेद, शब्दों का भेद जिसमें हो। और शब्दों का भेद से तात्पर्य यह है कि किसी भी वाक्य में जो शब्द हैं, जितने भी शब्द हैं, वे शब्द व्याकरण के किसी न किसी भाग के तहत आते हैं। अर्थात व्याकरण के जो, व्याकरण के तहत जो विभिन्न प्रकार हैं, पार्ट्स हैं, उन पार्ट में से किसी न किसी एक पार्ट का हिस्सा रहते ही हैं। हर शब्द, मैं वाक्य की बात नहीं कर रहा हूं, वाक्य के अंदर आए हुए हर शब्द किसी न किसी पार्ट का हिस्सा रहते हैं, इसीलिए इसे शब्द भेद कहेंगे और अंग्रेजी में PARTS OF SPEECH. बचपन में या शुरू से हम लोगों ने, आपने वैसे तो ये शब्द भेद और इसके प्रकार पढ़े हैं, पढ़े हुए पढ़े होंगे और उसको समझा भी होगा, लेकिन वो सब हुआ है हिंदी में। अंग्रेजी में थोड़ा अंतर है। यदि हम PARTS OF SPEECH की बात करें तो हिंदी में यदि हम संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया विशेषण आदि कहते हैं तो अंग्रेजी में नाम तो लगभग अंग्रेजी अनुवाद हैं वैसे ही, जैसे कि NOUN को संज्ञा कहते हैं, प्रोनाउन को सर्वनाम कहते हैं। यहाँ तक तो दोनों में समानता है, लेकिन अंग्रेजी में कुछ चीज़ें और जुड़ जाती हैं। यानी हमें अंग्रेजी में PARTS OF SPEECH को समझने के लिए कुछ और गहराई में जाना पड़ेगा। अंग्रेजी में PARTS OF SPEECH में कुछ और अतिरिक्त चीज़ें जुड़ जाती हैं PARTS OF SPEECH का हिस्सा बनते हुए। तो इसलिए बच्चों, हम लोग आज जो PARTS OF SPEECH पढ़ने जा रहे हैं, PARTS OF SPEECH के तहत हम लोग पहला भाग, पहला पार्ट आज पढ़ेंगे और वो है संज्ञा यानी NOUN. NOUN NOUN को आप लोग सब समझते हैं, बड़ा सरल है। NOUN मने संज्ञा, NOUN मने और संज्ञा मने किसी का नाम, किसी का आ जाए, बस वही NOUN कहलाता है। बिल्कुल सही कहा आपने, बिल्कुल सही है यार। वह शब्द जिसका प्रयोग हम किसी व्यक्ति, वस्तु या किसी आ, एक विशेष चीज़ के लिए लें, किसी पदार्थ के लिए लें, तो वो NOUN कहलाता। एक Ashoka was a wise king, अंग्रेजी में हमने एक वाक्य लिया, Ashoka was a wise king. इसमें निश्चित रूप से आप जान गए हैं कि अशोका जो है वह NOUN है, ठीक। लेकिन साथ में आपने किंग शब्द भी देखा, वॉज भी है, ए भी है और वाइज भी है। ये पांचों छहों शब्द PARTS OF SPEECH के किसी न किसी पार्ट के तहत आते हैं। पांचों छह जितने भी शब्द हैं इसमें पांच शब्द हैं, पांचों शब्द PARTS OF SPEECH के किसी न किसी पार्ट के अंतर्गत आते हैं। इनको मिलाकर एक वाक्य बना है। तो जहां पहला जो अशोका आपने देखा, ये तो NOUN हुआ। अब इसमें क्या और NOUN है? क्या एक ही वाक्य में दो NOUN, दो संज्ञा हो सकती हैं? Can there be two nouns in the same sentence? Yes, there can be. Ashoka was a wise king. King is also a noun. Ashoka is also a noun. But there is a difference between these two. इन दोनों NOUN में कुछ अंतर है। तो इतना हम समझते हैं कि संज्ञा अर्थात किसी व्यक्ति, किसी वस्तु, किसी पदार्थ के नाम को संज्ञा कहते हैं। ठीक। संज्ञा की ये परिभाषा और संज्ञा का एक उदाहरण हमने देखा, और इस उदाहरण में हम देख रहे हैं कि NOUN में दो वर्ड्स हैं, एक तो अशोका और दूसरा किंग। क्या ये दोनों एक ही तरह के NOUN हैं या दोनों में अंतर है? Are they same और they are different? Is there any difference between these two nouns? Yes. Ashoka यानी एक वो राजा जिसका नाम अशोक था, ठीक। अशोक यानी एक राजा, एक व्यक्ति जिसका नाम अशोक था। लेकिन किंग भी उसी के लिए उपयोग हुआ है। Ashoka was a king.
अब अशोका वॉज ए किंग कहा तो अशोका राजा हुआ और किंग क्या हुआ? उस राजा के लिए, उस व्यक्ति के लिए इसका उपयोग हुआ राजा। क्या था अशोका? राजा था। अशोका एक व्यक्ति के लिए, लेकिन राजा जो है वो एक जाति बताता है, एक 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 तरह का ग्रुप बताता है, एक तरह का वर्ग बताता है। एक राजा था, वह एक रानी नहीं था, वह एक व्यापारी नहीं था, वह एक शिक्षक नहीं था, वह क्या था? राजा था। Ashoka was a king. तो king is noun, Ashoka is noun, but the difference is that king जो है वह एक जाति को बताता है और अशोक जो है वो एक व्यक्ति को बताता है, राइट? जो व्यक्ति को बताता है उसे हम कहते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा, जो आपने पढ़ी है। इंग्लिश में उसे कहते हैं प्रॉपर NOUN. प्रॉपर NOUN का मतलब क्या हुआ? जो किसी एक व्यक्ति को प्रॉपर को बता रहा हो, किसी एक प्रॉपर व्यक्ति को, किसी उचित व्यक्ति को, किसी उचित चीज को जो बताए, किसी भी उचित चीज को, पदार्थ को, व्यक्ति को, वस्तु को जो बताए वो प्रॉपर NOUN, यानी जिसे हम हिंदी में व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। Am I clear to you all? Now, having understood what is proper noun, what about this noun? King. King is also a noun, but it denotes rajas, kings. ये जो NOUN है ये एक समूह, एक खास तरह का समूह, एक, एक तरह की जाति। जाति का अर्थ ये नहीं समझिएगा ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र जैसी जाति हमारे यहाँ। जाति का अर्थ है एक तरह का वर्ग। तो अशोक किस वर्ग में आता है? राजा के वर्ग में। वह राजा था। तो जब वो श्रेणी या जाति या वर्ग बताता है तो वह वर्ड कहलाता है कॉमन NOUN. वह वर्ड किसके अंतर्गत आता है? कॉमन NOUN के अंतर्गत। एम आई क्लियर? तो पहला क्या है? Noun. What is noun? Noun is a word used in place of, used for An object, an article, a person or anything that is specific. In this sentence, now we have understood what is proper noun. Proper noun is a noun that is used to denote, that is used to, used for something particular, something proper. And as against that, और ठीक उसके उल्टा, common noun is used for a group, for a particular kind of group. Raja is a kind of group. वह ग्रुप जिसमें राजा जैसे लोग हैं, वो लोग हैं जिन्हें राजा कहा जाता है। Right? So I think you have understood कि one is proper noun and the other is common noun. Now let's see few more examples. Sita is a proper noun. Sita is a girl. पहले मैंने कहा Sita is proper noun and then I say Sita is a girl. So Sita becomes proper noun, girl becomes common noun. Why? Because एक लड़की जाति को बताता है। ये किस जाति को बता रहा है? सीता किस जाति में है, किस तरह के वर्ग में है, किस तरह के ग्रुप में है? लड़की, तो वो कॉमन NOUN हो गया। Sita is a girl, right? She is a girl. Similarly, Hari is a proper noun. Hari is a boy. Hari is a boy. तो हरि क्या हुआ? Proper noun. बॉय, बॉय हुआ एक जाति, एक वर्ग, एक श्रेणी। किन लोगों की श्रेणी? लड़कों की श्रेणी। तो ये हो गया common noun. Kolkata, Kolkata the capital of West Bengal, बहुत प्रसिद्ध, बहुत पुराना शहर और किसी समय भारत की राजधानी रहा हुआ। दिल्ली के पहले कलकत्ता भारत की राजधानी थी। तो कोलकाता इज ए सिटी, इसमें प्रॉपर NOUN कौन सा होगा? कोलकाता, जो नेम है। और सिटी क्या हुआ? वर्ग हुआ। कोलकाता क्या है? शहर है, वो एक नेम हुआ, एक ग्रुप हुआ। तो इस प्रकार हम समझ सकते हैं, हमने ये समझने की कोशिश की है और समझ गए होंगे कि NOUN क्या है, उसके बाद व्यक्तिवाचक संज्ञा या प्रॉपर NOUN क्या है, और तीसरा जातिवाचक संज्ञा यानी कॉमन NOUN क्या है। We have understood these three types. जातिवाचक संज्ञा से अब हम समझ गए हैं कि समान तरह की चीज का जो ग्रुप होता है उसे हम एक जाति कह देते हैं। और ये भी समझ गए हैं कि यहाँ जाति का मतलब जो हमारे हिंदू धर्म में जो जातियाँ हैं उससे है ना, उससे कोई उसका संबंध नहीं है। जाति या एक तरह की वस्तु या व्यक्ति को समान रूप से जब हम एक नाम देते हैं तो उसको जाति बोल देते हैं। तो जाति से तात्पर्य या कॉमन वर्ड से तात्पर्य जाति का है। कॉमन जो हम बोलते हैं कॉमन NOUN, कॉमन NOUN यानी जातिवाचक संज्ञा। तो परिभाषा एक बार फिर देख लें। व्यक्तिवाचक संज्ञा या प्रॉपर NOUN किसी वस्तु या विशेष चीज का नाम होता है, उसका नाम। लेकिन व्यक्तिवाचक संज्ञा में एक खासियत है, ये जो आप समझ सकते हैं। इससे पहले हम आगे बढ़ें, व्यक्तिवाचक संज्ञा की कुछ एक दो विशेषताएं जान लें और सुनिश्चित कर लें कि उसका हम पालन कर रहे हैं। पहला, व्यक्तिवाचक संज्ञा का जो पहला अक्षर होता है, व्यक्तिवाचक संज्ञा का जो पहला अक्षर होता है वो हमेशा कैपिटल रहता है। उदाहरण के लिए यदि मैं लिखता हूं I am going to Mohan, I am going to Mohan, Mohan व्यक्तिवाचक संज्ञा है, राइट? या I am going to Mohan और Sohan is coming to Shyam, Sohan is coming to Shyam. Sohan में एस बड़ा लिखा है कैपिटल में, लेकिन श्याम जो है बाद में लिखा हुआ है, बाद में रहने के बाद भी उसका पहला अक्षर क्या रहेगा? कैपिटल में रहेगा, बड़े में रहेगा। तो ये आप हमेशा याद रखें कि जो पर प्रॉपर NOUN है, प्रॉपर NOUN कहीं भी आए किसी वाक्य में, उसका पहला अक्षर हमेशा कैपिटल में रहता है। ठीक। दूसरी खास बात प्रॉपर NOUN की है कि हम कभी-कभी प्रॉपर NOUN जातिवाचक संज्ञा की तरह उसका प्रयोग कर लेते हैं। प्रॉपर NOUN को, प्रॉपर NOUN को हम जातिवाचक संज्ञा जैसा प्रयोग कर सकते हैं। दूसरे शब्दों में proper noun can also be used as common noun at times. बहुत अलग ढंग का उपयोग है ये। प्रॉपर NOUN को कैसे उपयोग करेंगे? Everybody cannot be Ashoka.
यहाँ अशोका प्रॉपर NOUN है। नहीं, हमने ये जाना कि अशोका एक व्यक्ति का नाम है, इसलिए प्रॉपर NOUN लगता है। लेकिन अब हम कहना चाह रहे हैं कि हर आदमी अशोका नहीं बन सकता। एवरीबडी कैनॉट बी अशोका। तो अशोका एक हमने एक वर्ग बना दिया, उस स्तर का कोई नहीं हो सकता। जब हम ऐसा उपयोग करते हैं तब वह क्या हो जाता है, वह बन जाता है कॉमन NOUN. यहां अशोका से तात्पर्य क्या है? एवरीबडी कैनॉट बी अशोका, यानी अशोका की जो क्वालिटी है जिसके लिए वो प्रसिद्ध है, राजा है, शांतिप्रिय राजा है, बौद्ध धर्म का अनुपालक है, बहुत बड़ा। तो एवरीबडी कैनॉट बिकम अशोका। तो यहां पर अशोका का उपयोग हमने कॉमन NOUN के रूप में किया है। एक जाति बना दी, ऐसे लोग जो इस स्तर की जिंदगी जीते हैं, जो इस स्तर का सोच रखते हैं। दूसरा उदाहरण देखें, he was the Lukman. He was the Lukman. Lukman क्या है? लुकमन एक नाम है। लुकमन एक बहुत प्रसिद्ध पूर्व काल में हकीम का नाम था। हकीम यानी पुराने ज़माने के जो देसी दवाइयों से इलाज करते हैं उन्हें हकीम कहते हैं। सो लुकमन जो है उसके नाम पर क्या वाक्य बन रहा है? He was the Lukman of India. Lukman फकीर वैसे तो इथोपिया का है, अफ्रीका के एक देश इथोपिया का राजा था लुकमान, और बहुत बहुत वाइज, बहुत बुद्धिमान व्यक्ति माना जाता था, बहुत ही बुद्धिमान। तो यदि मैं कहते हैं he was the Lukman of India, इसका मतलब बहुत बुद्धिमान व्यक्तियों की श्रेणी में आ गया वो। बहुत बुद्धिमान व्यक्तियों की श्रेणी के लिए मैंने क्या शब्द यूज कर लिया? लुकमान। ऐसी स्थिति में व्यक्तिवाचक संज्ञा का शब्द लुकमान अब यहां पर क्या बन गया? एक जाति, एक वर्ग, एक ग्रुप का रूप ले लिया है। मैंने उसे क्या कह दिया है? You cannot become Lukman, he was the Lukman of India. समझ गए? तो कैसे? In other word, what I am trying to say is that व्यक्तिवाचक संज्ञा भी कभी-कभी जातिवाचक संज्ञा के रूप में उसका हम उपयोग कर सकते हैं। एक और उदाहरण ले, कालिदास। आपने सबने नाम सुना होगा कालिदास। कालिदास जो बहुत प्रसिद्ध भारत के संस्कृति संस्कृत के विद्वान, उनकी प्रसिद्ध पुस्तकें हैं अभिज्ञान शाकुंतलम, मालविकाग्निमित्र, विक्रमोर्वशीय, ये बहुत प्रसिद्ध उनके नाटक हैं।
अभिज्ञान शाकुंतलम, मालविकाग्निमित्र, विक्रमोर्वशीय बहुत प्रसिद्ध नाटक हैं। और उन्होंने कई कविताएं भी लिखी हैं, एपिक बड़े बड़ी कविताएं लिखी हैं और ऐसे बहुत सारे नाटक लिखे हैं, प्लेज। और इनके जो नाटक और जो कविताओं का जो बैकग्राउंड है वो अधिकतर पुराण, रामायण, गीता, महाभारत से लिया गया। यानी इन पुराने ऐतिहासिक ग्रंथों के आधार पर इन्होंने अपने नाटक लिखे हैं। तो भारत के बहुत प्रसिद्ध रचनाकार हैं, प्ले राइट हैं। उनको हम क्या, और एक व्यक्ति का नाम है शेक्सपियर। शेक्सपियर कौन है? इंग्लैंड के बहुत बहुत प्रसिद्ध नाटककार, विश्व इतिहास में इन्हें आ, सबसे बढ़िया, सबसे बेहतरीन नाटक लिखने वालों में माना जाता है। तो वाक्य कैसे बना रहे हैं? Kalidas is often called the Shakespeare of India. Kalidas is often called the Shakespeare of India. Kalidas को भारत का क्या कहा जाता है? शेक्सपियर। क्या अर्थ हुआ? कालिदास उतने ही अच्छा लिखते थे नाटक जितना शेक्सपियर लिखते थे, यही तो इसका तात्पर्य हो रहा है। और इसलिए भारत के परिप्रेक्ष्य में, भारत के बैकग्राउंड में, भारत के संदर्भ में हम कालिदास को भारत का शेक्सपियर कहते हैं। यानी अब शेक्सपियर को यहाँ पे हमने क्या बना दिया? एक जाति बना दी। शेक्सपियर का अर्थ क्या हुआ? एक ऐसा व्यक्ति जो बहुत बढ़िया नाटक लिखता हो, बहुत बढ़िया कहानियां लिखता हो, ऐसा व्यक्ति, द ग्रेटेस्ट ड्रामेटिस्ट। तो एक जाति हमने बना दी। किन लोगों की जाति? ड्रामा लिखने वालों की। उसमें सर्वोच्च कौन थे? शेक्सपियर। उनकी जो लेवल पर जो हैं उस ग्रुप में हम कालिदास को डाल सकते हैं। अब देखिए कैसे कालिदास यहाँ पे वैसे तो व्यक्तिगत संज्ञा है, व्यक्तिवाचक संज्ञा है, प्रॉपर NOUN है। अब यहाँ पर उसका उपयोग एक कॉमन NOUN के रूप में हम शेक्सपियर का उपयोग कर रहे हैं। शेक्सपियर भी एक व्यक्तिवाचक संज्ञा है, प्रॉपर NOUN है, बट हम उसका उपयोग कैसे कर रहे हैं? एक कॉमन NOUN की तरह। तो इस प्रकार हम देखते हैं इन उदाहरणों से कि व्यक्तिवाचक संज्ञाओं की कुछ अलग खासियत भी है। जहां तक ये तो हुई व्यक्तिवाचक संज्ञा की बात, प्रॉपर NOUN की बात। अब अगला बिंदु जिस पर हम आते हैं प्रॉपर NOUN के बाद, वो जातिवाचक संज्ञा की क्या कुछ विशेष बात है क्या? यस, जहां व्यक्तिवाचक संज्ञा की ये दो बातें मैंने बताई, जातिवाचक संज्ञा या कॉमन NOUN और जिसे कॉमन NOUN कहते हैं, तो कॉमन NOUN को भी हम दो भागों में बांट सकते हैं। Common noun is divided into two types, two types, two parts नहीं, टू टाइप्स। पहला तो कलेक्टिव NOUN और दूसरा है एब्स्ट्रैक्ट NOUN. देखिए स्पेलिंग क्या है, कलेक्टिव NOUN और दूसरा क्या हो गया, एब्स्ट्रैक्ट NOUN, राइट। अब कलेक्टिव NOUN क्या है? Collective noun is a part of common noun. पहली चीज तो ये जानो, ग्रुप की जहां बात हो रही हो वो कॉमन में आता है, और अब कॉमन में वो कौन से ग्रुप में आएगा, कलेक्टिव में आएगा या एब्स्ट्रैक्ट में आएगा। एब्स्ट्रैक्ट को हिंदी में बोलते हैं भाववाचक संज्ञा। क्या कहते हैं? भाववाचक संज्ञा। और कलेक्टिव को बोलते हैं अंग्रेजी में, अम, दूसरे वाले को बोलते हैं समूहवाचक संज्ञा को बोलते हैं कलेक्टिव NOUN. समूहवाचक और भाववाचक, कलेक्टिव NOUN और एब्स्ट्रैक्ट NOUN. कलेक्टिव NOUN क्या है? जैसा कि शब्द से स्पष्ट हो रहा है, ग्रुप, व्यक्तियों या वस्तुओं के ग्रुप, जिसे हम एक, एक समुदाय बोल सकते हैं। व्यक्तियों का ग्रुप, वस्तुओं का ग्रुप, सामानों का ग्रुप, उसे कलेक्टिव NOUN. बहुत सारे आदमी दिख रहे हैं, वो कलेक्टिव समूह में आएंगे। टीम दिख रही है, फुटबॉल की टीम के लोग खड़े हैं, वो समूह है। किनका समूह है? फुटबॉल के टीम के सदस्यों का समूह है। ऐसे ही फैमिली, फैमिली भी एक समूह है, एक ऐसे लोगों का समूह जो संबंधित हैं एक दूसरे से, उनका समूह है। ऐसे ही उसके साथ हम कह सकते हैं भीड़, भीड़ भी एक समूह है, भले ही अव्यवस्थित समूह, पर एक समूह तो है, वहां भीड़ दिख रही है। तो दूसरे शब्दों में समूहवाचक संज्ञा व्यक्तियों या वस्तुओं के समूह को कहते हैं। एक समुदाय जो बने, एक समुदाय का जो रूप ले, उसे हम कहते हैं व्यक्ति, आ, समूहवाचक। और ये समूहवाचक संज्ञा याद रखेंगे कॉमन NOUN का ही हिस्सा है। Collective noun is a part of, is a type of common noun. Collective noun is a type of common noun. उदाहरण मैंने दिया, crowd. There is a huge crowd there.
Awesome strike.
There is a huge crowd on the football मैदान.
एक बहुत बड़ा crowd football मैदान पर है।
This could be his last ever game in the blue and red shirt.
तो यहाँ पे क्राउड का क्या अर्थ है?
What an awesome goal from Alexis Sanchez.
व्यक्तियों का जन समूह जो Football देख रहा है।
Unstoppable. Alexis much maligned by the Barcelona fans.
तो एक समुदाय, किसी न किसी रूप में वो समुदाय
What by Godin. Messi very much alone.
एक दूसरे से जुड़ा है।
And in the end, Godin in there with a firm challenge.
ये लोग कैसे जुड़े हुए हैं वो क्राउड? कि सब football देखने आए हैं।
Gavi helping out, uh, Koke helping out, deciding that he showed
ऐसे ही अगला शब्द मॉब, भीड़। मॉब क्या होता है? मॉब, मॉब ऐसी भीड़ जो अनियंत्रित हो। क्राउड ऐसी भीड़ जो एक जगह खड़े हों, स्थिर हो। स्थिर का बिल्कुल ऐसे खड़े होना नहीं है। क्राउड मतलब सामान्य तरीके से एक जगह जो इकट्ठे हों। लेकिन मॉब की बात करें तो मॉब का एक लक्ष्य होता है। वो भीड़ थोड़ी अनियंत्रित रहती है, उसको हम मॉब कहते हैं। The mob is moving towards the police थाना। A mob is moving toward the police थाना। चौरी चौरा कांड, जिन्होंने भारतीय इतिहास पढ़ा है उसमें एक चौरी चौरा कांड भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का एक बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है। वो चौरी चौरा कांड में मॉब यानी एक भीड़ थाने में जाती है, थाने में पुलिस को अंदर करके ताला लगाती है और थाने को आग लगा देती है। इस घटना से भारत के इतिहास में, स्वतंत्रता आंदोलन के इतिहास में एक बहुत बड़ा परिवर्तन आया था, जिस पर आप इतिहास के वीडियो में और ज़्यादा जान सकते हैं। But what I am trying to say is that mob is a group of people gathered for some specific purpose and they are uncontrolled. किसी एक उद्देश्य से जमा होते हैं और नियंत्रित नहीं रहते। तो लेकिन ये भी एक भीड़ ही है, तो ये भी कलेक्टिव NOUN होगा। ऐसे ही a team of football players, Maradona is a part of Argentinian football team. Maradona is a part of Argentina football team. आप लोग फुटबॉल बहुत खेलते हैं and I think you must be watching world football. European football आप तो देखते होंगे, वर्ल्ड कप देखते होंगे, फीफा वर्ल्ड कप फुटबॉल देखते होंगे। Ronaldo is a part of which team? Ronaldo is a part of the football team of Portugal. So ये टीम जो है, टीम क्या बताता है? Collective noun.
ऐसे ही फैमिली एक कलेक्शन है, एक परिवार एक कलेक्शन है, एक कमिटी एक कलेक्शन है। कमिटी यानी समिति, समिति एक व्यक्तियों का समूह है जिसके कुछ सदस्य होते हैं, चाहे महिलाएं हों, पुरुष हों या दोनों हों। तो कलेक्टिव NOUN एक किसी खास तरीके के वर्ग को, समुदाय की ओर इशारा करता है। तो हम ये देखें, कई बार क्या होता है, कलेक्टिव NOUN को बताने के लिए अंग्रेजी में एक अलग शब्द है, जैसे जहाज। जहाज यानी शिप। शिप्स ना बोल करके बहुवचन में उसको क्या बोलते हैं? फ्लीट। यदि बहुत सारे जहाजों का समूह है तो उसे हम क्या बोलते हैं? Fleet, F L double E T. Fleet माने क्या हुआ? एक कलेक्टिव NOUN. किस चीज के लिए? जहाजों के लिए। We don't say ships normally. In order to mention large number of ships in single word, we use the word fleet. So fleet is used for a group of ships, a collection of ships. Similarly, an army. An army is used for group of soldiers, a collection of soldiers. The Indian Army is climbing new heights. The Indian Army is one of the best armies in the world. The Indian Army is one of the best armies in the world. So army is what? Army is a collective noun because it signifies, it denotes a group of soldiers. It points out a collection of soldiers. So army is a collective noun, remember, right? And collective noun is a type of, collective noun is a type of common noun. A crowd is what? It's like crowd. Crowd is a group of people. Similarly, soldiers, group of soldiers is army, group of ships is fly, fleet, and so on and so forth. The Pakistani army was pushed back. The Pakistani army was defeated by India in 1971 war. The Pakistani army, army here means group of soldiers. Similarly, The French army was defeated at Waterloo. The French army was defeated at Waterloo. Waterloo क्या है? Waterloo is a famous place where Napoleon was defeated. Napoleon was one of the biggest emperors in 19th century. सम्राट था जिसका एक बहुत बड़ा एम्पायर था, साम्राज्य बना लिया था उसने। And he was he was trying to capture the entire world under him. बहुत बड़ा, आपने सुना होगा ये नाम नेपोलियन का। नेपोलियन को अंग्रेजों ने हराया। अंग्रेजों की एक छोटी सेना ने नेपोलियन की विशाल सेना को हराया। जिस जगह पे हराया उसका नाम क्या है? वाटरलू। अब देखिए, the French army was defeated at Waterloo. यहाँ वाटरलू क्या है, कौन सा NOUN हुआ? वाटरलू हुआ व्यक्तिवाचक संज्ञा या प्रॉपर NOUN. और मैंने बताया कि वाटरलू वो जगह है जहां पर नेपोलियन की बहुत बड़ी सेना बुरी तरह परास्त हुई एक छोटी सेना से। Where Napoleon's big army was defeated by small British army, and that British army was led by a person called Nelson, General Nelson. Here, when I use the sentence, the French army was defeated at Waterloo, French is proper noun, Waterloo is proper noun, <coughs> and Waterloo also means a place where big defeat took place, which changed the whole course of history. So we also use in another way Waterloo. This battle proved to be Waterloo for Indians. This battle proved to be Waterloo for Indians. भारतीयों के लिए ये युद्ध क्या साबित हुआ? वाटरलू साबित हुआ। कोई सा एक युद्ध यदि हम लें जो टर्निंग पॉइंट हो, तो हम कह सकते हैं भारत के लिए ये युद्ध वाटरलू साबित हुआ, जहां पर एक बड़ी सेना को एक छोटी सेना ने पराजित किया। Now here we are using the word Waterloo not as proper noun but as what? As collective common noun. Am I clear to you?